नमस्कार, PP news line के Prime Time में आप सबका स्वागत। मैं हूं रजनी अनुभव। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं आज दिन भर की प्रमुख सुर्खियों पर। सांबा में हुआ जबरदस्त एक्सीडेंट, तीन लोग गंभीर रूप से हुए घायल। कोविड के चलते जम्मू में दरमेश गैस एजेंसी कोविड 19 मरीजों के लिए बनकर आई देवदूत, मरीजों को करवाएगी फ्री ऑक्सीजन मुहैया। कोरोना ने एक बार फिर मां वैष्णो देवी की यात्रा पर लगा दी ब्रेक, हर तरफ पसरा सन्नाटा। और अशोक चक्र विजेता शहीद मेजर मोहित शर्मा की बहादुरी के किस्से विजय मशाल टाइगर पर हुए ताज़ा, उनकी पत्नी कर्नल रिशिमा सरीन रही कार्यक्रम में मौजूद। अब समाचार विस्तार से। पहले एक नजर आज के मुद्दे पर।
मद्रास हाई कोर्ट की लताड़ के बाद इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया ने यह फैसला किया है कि 2 मई को जो पांच राज्यों के नतीजे आने वाले हैं, उनमें जीतने वाले जीत का जुलूस नहीं निकालेंगे। जीतने वाले के साथ सिर्फ दो समर्थक आएंगे और आकर जीत का सर्टिफिकेट लेके चले जाएंगे। मुद्दा ये है कि काश कि ये बात पहले कही होती तो आज हम एक एक सांस के लिए उन देशों से भीख ना मांग रहे होते जिन देशों की हमने मदद की थी।
लद्दाख के सियाचिन के सब सेक्टर हनीफ में हिमस्खलन की चपेट में आकर पंजाब रेजिमेंट के दो जवान शहीद हो गए। इसमें कई जवान व पोर्टर फंस गए थे, जिन्हें बचा लिया गया है। पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने 21 पंजाब रेजिमेंट के शहीद सिपाही प्रभजीत सिंह और सिपाही अमरदीप सिंह के परिजनों को 50-50 लाख रुपए की आर्थिक सहायता और परिवार के एक-एक सदस्य को सरकारी नौकरी देने का ऐलान किया है। लद्दाख में सेना के सूत्रों ने बताया कि रविवार दोपहर 1 बजे हिमस्खलन में कई जवान व पोर्टर फंस गए। सूचना पाकर सेना की रेस्क्यू टीम तत्काल मौके पर पहुंची। बचाव कार्य शुरू किया गया, जिसमें कई दब गए। अन्य सभी जवानों व पोर्टर को सुरक्षित निकाल लिया गया, लेकिन दो जवानों को तमाम प्रयासों के बावजूद भी शाम 7:30 बजे तक नहीं निकाला जा सका। गंभीर चोट के चलते उन्होंने दम तोड़ दिया। कोरोना से उपजे हालात के मद्देनजर इस बार दरबार मूव नहीं हो रहा है और जम्मू और श्रीनगर दोनों जगहों पर अधिकारियों की मौजूदगी को सुनिश्चित बनाने के प्रबंध किए गए हैं। सामान्य प्रशासनिक विभाग की तरफ से जारी आदेश के तहत विभागों के अध्यक्षों के मूव कार्यालय जो मूव करते हैं वो दोनों जगहों जम्मू और श्रीनगर में काम करेंगे। इसके अलावा विभागों के अध्यक्षों के कार्यालय जो कैंप में मूव करते थे वे भी दोनों जगहों जम्मू और श्रीनगर में काम करेंगे। दोनों जगहों पर कामकाज को सुचारू करने के लिए प्रशासनिक सचिव प्रबंध करेंगे। श्रीनगर में विभागों के 56 अध्यक्ष या कैंप अध्यक्ष कामकाज को देखेंगे। जम्मू में 66 विभागों के अध्यक्ष या कैंप अध्यक्ष कामकाज को देखेंगे।
भारतीय सेना की स्पेशल फोर्स के कमांडो मेजर मोहित शर्मा की वीरता के किस्से सोमवार को विजय मशाल के टाइगर डिवीजन में पहुंचने पर ताज़ा हुए। अशोक चक्र विजेता स्पेशल फोर्स के शहीद मेजर मोहित शर्मा की पत्नी लेफ्टिनेंट कर्नल रिशिमा सरीन विजय मशाल के स्वागत के कार्यक्रम में मौजूद रहीं। वह इस समय जम्मू में तैनात हैं। मेजर मोहित ने कश्मीर में तैनाती के दौरान आतंकवाद के खात्मे में सराहनीय कार्य किया है। उनकी बहादुरी आज भारतीय सेना के वीरों में देश की खातिर कुछ भी कर गुजरने का जज्बा पैदा करती है। मार्च 2004 में मेजर मोहित आतंकवादी का वेश बनाकर कश्मीर के शोपियां में हिजबुल मुजाहिदीन के आतंकवादियों में घुस गए थे। इफ्तिकार भट्ट बनकर वह कई दिन आतंकवादी अबू तोरारा व अबू सब्जार के साथ रहे। मेजर मोहित ने बड़ा हमला करने की तैयारी कर रहे इन आतंकियों के सारे राज जाने व मौका मिलते ही उन्हें मार गिराया। जम्मू संभाग के किश्तवाड़ और दक्षिण कश्मीर के कुलगाम में सोमवार को तीन आतंकी ठिकानों को सुरक्षा बलों ने ध्वस्त कर दिया। ठिकानों से हथियारों का जखीरा व आपत्तिजनक सामग्री बरामद की गई है। किश्तवाड़ में ठिकानों को ध्वस्त कर आतंकी गतिविधियों को फिर से सक्रिय करने की मुहिम को झटका दिया गया है। किश्तवाड़ के छात्रू के जंगल में 11 राष्ट्रीय राइफल और पुलिस ने संयुक्त अभियान चलाकर आतंकी ठिकाने को ध्वस्त किया है। इस दौरान दो वायरलेस सेट, दो चीन निर्मित पिस्तौल, दो पिस्तौल के मैगजीन, 38 गोलियां और कुछ दवाएं बरामद की गईं। छात्रू का जंगल दक्षिण कश्मीर और किश्तवाड़ के बीच आतंकियों की मूवमेंट का रास्ता है। उधर सेना और पुलिस को आशंका है कि आसपास के जंगलों में आतंकवादी छिपे हो सकते हैं। इसी के मद्देनजर संयुक्त तलाशी अभियान चलाया गया है। पुलिस थाना छात्रू में मामला दर्ज कर लिया गया है। ज्ञात हो कि इससे पहले भी सुरक्षा बलों ने आईईडी, विस्फोटक, हथियार व अन्य सामग्री बरामद कर आतंकियों तथा उनके मददगारों के नापाक इरादों को नाकाम किया है। कोरोना महामारी ने एक बार फिर मां वैष्णो देवी की यात्रा पर ब्रेक लगा दी है। बीते वर्ष भी कोरोना महामारी के चलते जारी लॉकडाउन के कारण वैष्णो देवी यात्रा करीब 6 माह तक बंद रही थी। हालांकि बीते वर्ष अगस्त माह के उपरांत वैष्णो देवी यात्रा सुचारू होने को लेकर धीरे-धीरे श्रद्धालु भवन की ओर आने लगे थे और वैष्णो देवी यात्रा सुचारू होने लगी थी, परंतु कोरोना महामारी की दूसरी लहर ने एक बार फिर मां वैष्णो देवी की यात्रा पर ब्रेक लगा दी है। वर्तमान में वैष्णो देवी के भवन प्रांगण के साथ ही मार्ग व आधार शिविर कटरा में पूरी तरह से सन्नाटा पसरा हुआ है। इक्का दुक्का श्रद्धालु ही नजर आ रहा है। हालांकि कोरोना महामारी की दूसरी लहर के बावजूद वैष्णो देवी यात्रा को बंद नहीं किया गया है। श्रीनगर के डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद एजाज असद ने श्री महाराजा हरि सिंह अस्पताल, सीडी अस्पताल और कश्मीर नर्सिंग होम का दौरा कर मेडिकल ऑक्सीजन सप्लाई का जायजा लिया। उन्होंने इन अस्पतालों में ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट का भी निरीक्षण किया।
एसएमएचएस अस्पताल में डिप्टी कमिश्नर को बताया गया कि 2600 लीटर प्रति मिनट क्षमता वाले तीन ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट इस समय काम कर रहे हैं। इसी तरह 1000 लीटर प्रति मिनट क्षमता वाला एक और प्लांट पर काम चल रहा है। उन्होंने मैकेनिकल इंजीनियरिंग विभाग को ऑक्सीजन प्लांट को दो दिनों के भीतर पूरा करने को कहा। उन्होंने इसके लिए दो शिफ्टों में काम करने को कहा। कोरोना संक्रमण के लगातार बढ़ रहे मामलों के बीच उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने जम्मू कश्मीर के वरिष्ठ डॉक्टरों के साथ बैठक कर तैयारियों का जायजा लिया। मेडिकल कॉलेजों के प्रिंसिपल, विभिन्न विभागों के एचओडी, जिला अस्पतालों के डॉक्टर भी इस मौके पर मौजूद थे। उपराज्यपाल ने सभी अस्पतालों में कोरोना से निपटने के लिए की गई तैयारियों के बारे में जानकारी ली। उन्होंने सभी डॉक्टरों और फ्रंटलाइन वर्कर्स का कोरोना के खिलाफ लड़ाई में अहम योगदान के लिए आभार जताया। उन्होंने कहा कि सभी दिन रात इस संक्रमण से पीड़ित लोगों की सेवा में जुटे हुए हैं। उपराज्यपाल ने कहा कि वे डॉक्टरों और उनकी टीम के काम के आभारी हैं। आप सभी के लिए प्रेरणा स्रोत हो। आपने जम्मू कश्मीर के लोगों को पूरी ईमानदारी, बहादुरी और धैर्य के साथ उनकी सेवा की है। सुरक्षा बलों ने सोमवार को उत्तरी कश्मीर के उड़ी सेक्टर में आतंकियों के दो ओवरग्राउंड वर्कर को ग्रेनेड संग गिरफ्तार किया है। इसी दौरान दक्षिण कश्मीर के मंजगांव कुलगांव में सुरक्षा बलों ने एक आतंकी ठिकाने को नष्ट कर दिया। जहां मिली जानकारी के अनुसार उत्तरी कश्मीर में एलओसी के साथ सटे उड़ी सेक्टर में बोनियार के पास नाके पर तैनात जवानों ने दो ग्रामीण लियाकत अहमद काकरू और हफीजुल्ला मीर को नियमित जांच के लिए रोका। इन दोनों ने अपने सामान में दो चाइनीज ग्रेनेड बड़ी चालाकी के साथ छिपा रखे थे। जवानों ने तलाशी के दौरान दोनों ग्रेनेड अपने कब्जे में लेते हुए दोनों को गिरफ्तार कर लिया। ये दोनों आतंकियों के ओवरग्राउंड वर्कर हैं और एलओसी पर अक्सर सरहद पार से आने वाले हथियारों को वादी के भीतरी इलाकों में पहुंचाने का काम करते हैं। फिलहाल दोनों से पूछताछ जारी है।
अब वक्त हो चला एक ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
मजबूती की पहचान ACC cement, Messrs Bishandas Jaswal and sons, authorised stockist, ACC cement, 45 transport Nagar, Jammu.
Break के बाद बढ़ते हैं अगली बड़ी खबर की तरफ।
सांबा में हुआ जबरदस्त accident. Alto car number JK 21B 2919, जिसमें चार लोग सवार थे, ट्रक के पीछे से जबरदस्त टक्कर मारी। तीन लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। घायलों की पहचान अभी तक नहीं हो पाई है। उपचार के लिए उन्हें सांबा हॉस्पिटल में ले जाया गया। हालत को गंभीर देखते हुए उन्हें जम्मू रेफर कर दिया गया है। कोविड-19 के चलते दूसरी लहर ने देश को पूरी तरह जकड़ लिया है। देश भर में ऑक्सीजन की कमी के कारण काफी ज्यादा मौतें हो रही हैं। वहीं पर जम्मू में दशमेश गैस एजेंसी जम्मू वासियों के लिए एक देवदूत बनकर सामने आई। उसके मालिक का ये कहना है कि उन्होंने गरीबों के लिए ऑक्सीजन सिलेंडर और ऑक्सीजन बनाने वाली मशीन को बीमारों जो कोविड-19 से जूझ रहे हैं, उनके लिए फ्री में सेवा वो देंगे।
सर, मैं तो लोगों को बोलूँगा कि नहीं, आप मास्क पहने, हैंड सैनिटाइज़ कीजिए, ऑक्सीजन की जम्मू में कोई किल्लत नहीं होगी, कुछ प्रॉब्लम नहीं होगी, कम से कम नीडी पर्सन को अच्छे रेट में और जेन्युइन रेट्स में ये मिल सके।
रामनगर में जिला आयुक्त द्वारा एक बैठक का आयोजन किया गया, जिसमें पार्षद व व्यापार मंडल के प्रधान, टैक्सी यूनियन के प्रधान, मेटाडोर यूनियन के प्रधान, बस यूनियन के प्रधान और विभिन्न विभागों के अधिकारी मौजूद रहे। बाद में रामनगर के मुख्य बाजार का दौरा किया गया और ये निर्णय लिया गया कि रामनगर के तीन जगहों पर कोविड टेस्ट करने के लिए बूथ बनाए जाएंगे। जम्मू में कुछ संस्थाएं संक्रमित मरीजों तक ऑक्सीजन कंसंट्रेटर मुहैया करवाने का काम कर रही हैं। युवा मोर्चा के कार्यकर्ताओं ने पूरे प्रदेश में शिविर लगाकर रक्तदान किया। संगठन के प्रदेश अध्यक्ष अरुण सिंह ने दावा किया है कि प्रदेश के 20 जिलों में ब्लड कैंप आयोजित किए जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि युवा मोर्चा के कार्यकर्ता पूरे प्रदेश में कोरोना संक्रमित मरीजों के लिए खून और प्लाज्मा दान कर रहे हैं। उन्होंने ये भी बताया कि कार्यकर्ता न केवल शिविरों में खून और प्लाज्मा दान कर रहे हैं, बल्कि जरूरतमंद मरीजों तक उसकी उपलब्धता के लिए हेल्पलाइन नंबर भी जारी किया है। उन्होंने कहा कि बीजेपी युवा मोर्चा के कार्यकर्ता दिन रात कोरोना संक्रमित लोगों तक मदद पहुंचाने के काम में जुटे हुए हैं।
कहीं ना कहीं एक वेव चली है कोविड की, तो उसमें भारतीय जनता युवा मोर्चा का कार्यकर्ता आगे बढ़ करके सेवा के काम में, जन जागरण के काम में जुटा है और उसी के निमित्त आज हमने यहाँ पर रक्तदान शिविर भी रखा है, ताकि हम लोग जो आने वाले समय पर ऐसा ना हो कि ब्लड बैंक्स के अंदर रक्त की कमी हो, तो युवा मोर्चा का कार्यकर्ता समाज के हर वर्ग के साथ पूरा कंधे से कंधा मिलाकर के खड़ा है और हम इस कोविड की लड़ाई से जूझेंगे भी, लड़ेंगे भी और।
पैंथर्स पार्टी ने मुख्य चुनाव आयोग पर बीजेपी की शह पर काम करने का आरोप लगाया। पैंथर्स पार्टी के चेयरमैन हर्षदेव सिंह ने पत्रकार वार्ता में कहा कि बंगाल में चल रहे चुनाव के दौरान कोरोना गाइडलाइन का पालन न करने पर चुनाव आयोग को फटकार लगाई है। मद्रास हाईकोर्ट में दायर याचिका पर सुनवाई करते हुए हाईकोर्ट ने चुनाव आयोग को निष्पक्ष चुनाव करवाने के लिए दिशा निर्देश जारी किए, ताकि हो रहे चुनाव में किसी भी प्रकार की धांधली न हो सके।
एक बहुत ही चिंता का विषय है और ये हमारे संविधान के ऊपर एक बहुत बड़ा खतरा मंडरा रहा है, जिसका संज्ञान जो है वो राष्ट्रपति महोदय को लेना चाहिए और उम्मीद रखते हैं कि वो इस संदर्भ में कोई ना कोई कार्रवाई जो करेंगे और इस देश की जमहूरियत को बचाने के लिए जो है वो अपना।
कांग्रेस पार्षद ने नगर निगम द्वारा शहर को सैनिटाइज न करवाने पर सवाल खड़े किए हैं। पार्षद द्वारका चौधरी ने पत्रकार वार्ता कर कहा कि जम्मू कश्मीर में कोरोना महामारी इन दिनों चरम पर है, लेकिन जेएमसी इन दिनों गहरी नींद में सोया हुआ है। पिछले साल कोरोना काल के दौरान शहर के आठ चौक चौराहे पर बड़े पैमाने पर सैनिटाइजेशन व फॉगिंग की जा रही थी। उन्होंने कहा कि इस बार जम्मू में आए दिन कोरोना केसों में बढ़ोतरी दर्ज की जा रही है, लेकिन प्रशासन द्वारा किसी भी इलाके को सैनिटाइज नहीं किया जा रहा। इसी कारण कोरोना केसों में बढ़ोतरी हो रही है। इसी के साथ जेएमसी में काम करने वाले कर्मचारियों को मास्क व सैनिटाइजर नहीं दिए जाने पर भी प्रशासन को कोसा।
तक वो भी इशू नहीं हुए, जितने भी हमारे सफाई कर्मचारी हैं उनको ये सैनिटाइज़र और मास्क दिए जाने चाहिए। और जो सैनिटाइज़र की बड़ी बाटल थी, वो कारपोरेटर्स को इशू की गई थी पिछली बार, कि उनको भी दी गई थी। मैं कहता हूँ उनको दो या ना दो, लेकिन जो सफाई कर्मचारी हमारे जम्मू शहर के अंदर काम कर रहे हैं, इनको टाइम टू टाइम मास्क और सैनिटाइज़र मिलने चाहिए, ताकि ये इससे बच सकें। और जो हमारा इन्हीं के ऊपर है सारे शहर की जो ये सफाई इन्होंने रखी हुई है, मैं फिर कहूँगा हमारे मेयर साहब जो हैं, ये इस चीज़ को गंभीरता से लें और दोबारा शहर के अंदर ये सैनिटाइजेशन जो है हर वार्ड के।
अखिल भारतीय सफाई मजदूर संघ के बैनर तले आज जेएमसी कार्यालय टाउन हॉल के बाहर सफाई कर्मचारियों ने उन्हें वेतन न दिए जाने के विरोध में जोरदार प्रदर्शन किया। संगठन के राष्ट्रीय महामंत्री अमर मोमन ने कहा कि कोरोना काल में इन कर्मचारियों को कोरोना वॉरियर्स का खिताब दिया गया, लेकिन उन्हें आज तक वेतन नहीं दिया गया। उन्होंने प्रशासन को चेतावनी देते हुए कहा कि अगर जल्द से जल्द उनकी सैलरी रिलीज नहीं की गई तो वह काम छोड़ो हड़ताल पर चले जाएंगे, जिसका नगर निगम प्रशासन जिम्मेवार होगा।
बड़े इत्मीनान से अपने घरों में वो पहुंच पाएं। उसके साथ साथ 2.5 डेज की सैलरी, ये भी हमारे चीफ अकाउंट अफसर ने रोक रखी है और उसके साथ साथ हमारे इंस्टीट्यूट प्रमोशन के जो बिल्स थे उसको भी रोक रखा है और चाइल्ड अलाउंसेज जो हमारे सफाई कर्मचारियों को मिलते हैं वो भी रोक रखे हैं। लेकिन ये तमाम जितनी भी डिमांड थी वो हमारी चीफ अकाउंट अफसर के लिए थी, लेकिन चीफ साहब ने आज तक पिछले 2.5 साल से जो जब से ये बैठे हैं तब से हमारी ये जितने भी सफाई कर्मचारियों को जो बिल्स आते हैं उनको रोक देते हैं। इसीलिए हम इस चीज़ की कड़ी निंदा करते हैं और चीफ अकाउंट अफसर से ये अपील करते हैं कि जल्द से जल्द आज के आज ही जो सफाई कर्मचारी की
PP news line के Prime Time के आज के इस अंक में बस इतना ही। मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए PP news line. नमस्कार।
जम्मू में आई टेस्टिंग की साइंटिफिक और मॉडर्न टेक्नोलॉजी के लिए हमेशा याद रखें जहां पर रखा जाता है आपकी हर जरूरत का ख्याल।
जेम ऑप्टिशियंस, Gem Opticians with the facility of eye exercise, A scan biometry, pachymetry और ऑटोमेटेड फील्ड एनालाइजर।
और हाँ, हमारे यहाँ बढ़िया क्वालिटी के ब्रांडेड स्पेक्टिकल्स, सनग्लासेस और कॉन्टैक्ट लेंसेज मिलते हैं।
आपका भरोसेमंद एक ही नाम,
जेम ऑप्टिशियंस, गांधीनगर।
जेम ऑप्टिशियंस, नई बस्ती।
जेम ऑप्टिशियंस, अम्फल्ला।
जेम ऑप्टिशियंस, त्रिकुटा नगर।